Hello students, welcome back to my channel. आज की वीडियो है टेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही क्लासेस के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आप इंतज़ार कर रहे थे आपके एनुअल एग्ज़ाम की डेट शीट का, और मैं आज की वीडियो में आपको डेट शीट ही नोट करवाने वाली हूँ। देखिए बच्चों, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने आपकी डेट शीट जारी कर दी है, तो जल्दी से कॉपी पेन उठाइए और अपनी डेट शीट नोट कर लीजिए। दसवीं और बारहवीं दोनों ही क्लास के बच्चे साथ के साथ डेट शीट नोट करते जाएंगे। आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं बच्चों तीस मार्च से, ओके, और टाइमिंग रहेगी साढ़े बारह से तीन बजे तक। ध्यान रखना है आपने, सारी बातें बड़े ही ध्यान से नोट करनी है, ओके। चलिए फटाफट से हम डेट शीट नोट कर लेते हैं। बारहवीं क्लास तीस मार्च को हिंदी कोर इलेक्टिव, ये ध्यान रखिएगा इंग्लिश है, स्पेशल फॉर फॉरेन स्टूडेंट्स, आपका इंग्लिश का पेपर नहीं है, आपका हिंदी का पेपर है बारहवीं क्लास का तीस मार्च को, ओके। इकतीस मार्च को है दसवीं क्लास का सोशल साइंस का, एक अप्रैल को है बारहवीं क्लास फिजिक्स इकोनॉमिक्स, दो अप्रैल को है फाइन आर्ट्स ऑल ऑप्शंस और केवल गुरुकुल वाले बच्चों के लिए संस्कृत साहित्य वेद सिद्धांत। आगे देखिए चार अप्रैल को बारहवीं का पेपर नहीं है, चार अप्रैल को है दसवीं का इंग्लिश का पेपर। तो ध्यान रखिए बच्चों, आपको पता ही है मेरे चैनल पर आपके सिलेबस के जो है सभी चैप्टर्स के नोट्स हैं और सभी चैप्टर्स के MCQs हैं, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन है और टेक्सचुअल क्वेश्चन आंसर्स हैं, इंग्लिश ग्रामर के सभी टॉपिक्स हैं। तो टाइम टेबल बना लो बच्चों और जल्दी से जो है एनुअल एग्ज़ाम के लिए बड़े अच्छे मन से एक डिटर्मिनेशन के साथ तैयारी शुरू कर दीजिए, ओके। अब देखो पाँच अप्रैल को बारहवीं क्लास का है मैथमेटिक्स, छः अप्रैल को है दसवीं का हिंदी, ओके। ध्यान से आपने नोट करना है, मैं दसवीं और बारहवीं दोनों ही क्लासेस की डेट शीट नोट करवा रही हूँ। सात अप्रैल को बारहवीं का फिजिकल एजुकेशन, आठ अप्रैल को बारहवीं का होम साइंस, नौ अप्रैल को बारहवीं का इंग्लिश कोर इलेक्टिव। तो देखो दसवीं का आया है इकतीस मार्च को सोशल साइंस, चार अप्रैल को इंग्लिश, छः अप्रैल को हिंदी। आगे बढ़ते हैं हम, ग्यारह अप्रैल को बारहवीं का है military science, dance all options, psychology और केवल गुरुकुल वाले बच्चों के लिए संस्कृत व्याकरण भाग एक। और ग्यारह अप्रैल को ही मैथ्स का पेपर है दसवीं वाले बच्चों का। मैथ्स में दिया हुआ है ओनली फॉर ब्लाइंड कैंडिडेट्स, यानी ब्लाइंड कैंडिडेट्स वालों का भी है और आप सबका भी जो नॉर्मल बच्चे हैं, ठीक है। आगे देखिए बारह अप्रैल को बारहवीं क्लास का है पंजाबी, दसवीं को छुट्टी मिल गई है, ब्रेक मिल गया बीच में। तेरह अप्रैल को बारहवीं का केमिस्ट्री, अकाउंटेंसी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब तेरह के बाद सीधा ही अठारह अप्रैल को आ गए हैं, क्योंकि बीच में मिल गया आपको होली के लिए ब्रेक, तो होली भी जो है अच्छे से एंजॉय कीजिएगा, पढ़ाई भी कीजिएगा। अठारह अप्रैल को बारहवीं क्लास का ज्योग्राफी। ओके, उन्नीस अप्रैल को है कंप्यूटर साइंस और जो है I T E S, information technology and enabling services, ये केवल model senior secondary school Faridabad के लिए है, आ, मतलब कि I T E S. Okay, बाकियों का कंप्यूटर साइंस। आगे देखो उन्नीस अप्रैल को ही दसवीं क्लास का है साइंस का paper, science science only for visually challenged candidates. Okay, आगे देखो बीस अप्रैल को बारहवीं का है हिस्ट्री बायोलॉजी, ठीक है। इक्कीस अप्रैल को है बारहवीं का एग्रीकल्चर फिलोसफी। अब जो है इक्कीस अप्रैल को ही दसवीं का भी है physical and health education, Sanskrit, Urdu, drawing, agriculture, computer science, home science, music, Hindustani, all options. तो सारे जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, तो आपके पास जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग अपनी डेट शीट नोट कर लीजिएगा। दसवीं और बारहवीं दोनों की ही डेट शीट साथ के साथ चल रही है। और मैं आपको इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन भी बताऊंगी बच्चों, इस बार एक ख़ास इंस्ट्रक्शन है सभी बच्चों के लिए। बाईस अप्रैल को बारहवीं का संस्कृत, उर्दू, बायोटेक्नोलॉजी और दसवीं का जो एन एस क्यू एफ के सब्जेक्ट्स होते हैं retail, security, beauty and wellness, travel tourism, ठीक है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस, ये सारा नोट कर लीजिएगा, ठीक है। छब्बीस अप्रैल को बारहवीं का है सोशियोलॉजी, एंटरप्रेन्योरशिप, या फिर देखिए इधर दसवीं का है Punjabi, I T, I T E S, और वो भी केवल जो है I T E S कहाँ पे है, government model senior secondary school Faridabad के लिए है ये, ठीक है। सत्ताईस अप्रैल को बारहवीं का पॉलिटिकल साइंस और अट्ठाईस अप्रैल को बारहवीं का म्यूज़िक, हिंदुस्तानी, ऑल ऑप्शंस, साथ में है बिजनेस स्टडीज़। तो ध्यान से नोट कीजिएगा बच्चों सभी जो है सब्जेक्ट्स की डेट शीट को। उनतीस अप्रैल को है retail, security, automobiles, IT and I T E S, ये जो भी सब्जेक्ट आपके पास है उसके अकॉर्डिंग नोट कर लीजिएगा। और केवल गुरुकुल वाले बच्चों के लिए संस्कृत व्याकरण भाग दो। अब देखो दसवीं के पेपर जो है ख़त्म हो चुके हैं छब्बीस को ही, और बारहवीं के ख़त्म हो जाएंगे उनतीस अप्रैल को। तो एक महीने लगभग ही आपके एग्ज़ाम चलेंगे। अभी आपके पास लगभग पंद्रह बीस दिन हैं, तो अच्छे से तैयारी शुरू कर दीजिए। दसवीं और बारहवीं दोनों के लिए ही इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस मेरे चैनल पर है। जो भी एग्ज़ाम पैटर्न है, देखो सैम्पल पेपर जो बोर्ड की तरफ से आया था वो भी पूरा सॉल्व है मेरे चैनल पर। इसके अलावा आपकी प्रैक्टिस के लिए सैम्पल पेपर वो भी मैंने डाले हुए हैं। तो पहले सारे MCQs देखिए, सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस को लर्न कीजिए, ग्रामर के टॉपिक्स की प्रैक्टिस कीजिए और उसके बाद सैम्पल पेपर से जो है अपने आप को चेक कीजिए कि कितनी तैयारी हो गई है। तो बच्चों अब हम आते हैं इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन पर। ये इंस्ट्रक्शंस हमेशा की तरह जैसे दी जाती वैसे तो हैं ही, लेकिन इस बार ख़ास है आपके लिए इंस्ट्रक्शन नंबर नाइन। आपको क्या करना है, examinees must get themselves vaccinated prior to taking the examination. Exam से पहले Get vaccinated. ये वैक्सीनेशन कैंप जो है स्कूलों में लगे ही थे। यहाँ पर देखो इंस्ट्रक्शन का भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो ये डेट शीट आज हरियाणा बोर्ड की जो है साइट पर आपको मिल जाएगी। आप यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आई होप आपने नोट कर भी ली होगी। ठीक है, तो आज के लिए बच्चों इतना ही, लेकिन साथ ही मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। Best wishes to all of you for your annual exams. Time table बनाइए और पढ़ाई शुरू कर दीजिए। Thank you very much for watching this video.